लास्ट ईयर मेरे पास एक खातून आई, मैं तो कुछ खाता ही नहीं, बस एक दो नवाले ही ली थी, जो कि डायबिटिक थी, हाइपरटेंसिव की हिस्ट्री थी, यूरिक एसिड उनका हाई था। भरी ईद हो, पकवानों की ईद और अस्पतालों में रश ना पड़े, ऐसा कैसे हो सकता है? अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज हम बात करेंगे कि भरी ईद जिसको मुख्तलिफ़ पकवानों की ईद कहा जाता है, लेकिन वो हमारे मेडिकल प्रोफेशंस के लिए अस्पतालों में पहला दिन बहुत हेक्टिक गुजरता है। सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला सवाल भरी ईद पर वो ये कि ईद पर गोश्त का कितना इस्तेमाल कर सकते हैं और कैसे कर सकते हैं। तो बात आती है कि गोश्त अगर आपने इस्तेमाल करना भी है तो आपने पोर्शन कंट्रोल में करना है। आपने हमारे घरों में रवाज है कि भरी ईद पर नाश्ता ही कलेजी से किया जाता है और फिर कलेजी के साथ आप हलवा पूरी का भी इस्तेमाल कर रहे होते हैं, पाए भी आ रहे होते हैं, डिफरेंट मुख्तलिफ पकवान बनते हैं और उसके साथ देसी घी के पराठे भी इस्तेमाल किए जाते हैं, नान का भी इस्तेमाल किया जाता है जो कि सरप्लस में आप कैलोरीज का ले लेते हैं। तो हम इसको किस तरह पोर्शन कंट्रोल में कर सकते हैं ताकि हम खाने भी खाएं, ईद को एंजॉय भी करें, सेलिब्रेट भी करें, लेकिन हम एक पोर्शन कंट्रोल में किस तरह एंजॉय कर सकते हैं। तो सबसे पहले ये कि कोशिश करें कि गर्मियों की ईद है, एक टाइम पर एक सालन एक ग्रेवी का इस्तेमाल करें और तीन से चार बोटियों से ज़्यादा आप इस्तेमाल ना करें। और कोशिश करें कि हर खाने में गोश्त में सब्जियों को और दालों को ज़रूर डालें। अगर सब्जियां आपने गोश्त के साथ ऐड ऑन नहीं करनी तो सलाद की फॉर्म में ज़रूर ऐड ऑन करें। उसके साथ साथ आप दही का इस्तेमाल ज़रूर करें, पुदीने के रायते का इस्तेमाल करें, डिफरेंट रायता का इस्तेमाल करें। मिंट वैसे भी आपको एक रिफ़्रेशिंग जो है वो आपको एक फीलिंग देता है, तो कोशिश करें कि वो आप अपने हर ग्रेवी के साथ, अपने हर गोश्त के साथ आप रायता और सलाद का इस्तेमाल ज़रूर करें ताकि आपको आपकी बॉडी को फाइबर कंटेंट मिले और आप इनडाइजेशन जैसी बीमारी से महफूज रह सकें। अब बात आती है कि गोश्त को हम किस फॉर्म में, क्योंकि हमारे कुकिंग मेथड्स बहुत अफेक्ट करते हैं। हमारी ईद पर गोश्त को बनाया जाता है और जब तक आपके सालन पे पूरी ऑयल की वो पूरा पकवान पूरे ऑयल से ना भरा हो, हमें लगता है कि खाना ही नहीं सही से बना, गोश्त ही नहीं सही से बना। तो कोशिश करें कि अपने कुकिंग मेथड्स को जो है थोड़ा सा चेंज करें। आप स्टीम कर सकते हैं, ग्रिल कर सकते हैं, बारबेक्यू की फॉर्म में ले सकते हैं, बट अगर आपने सालन ही बनाना है तो कोशिश करें कि प्लांट बेस्ड जो हेल्दी ऑयल्स होते हैं हमारे, कैनोलिव, ऑलिव, उनमें खाना बनाएं, लेकिन ज़्यादा तली हुई चीज़ों का इस्तेमाल ना करें क्योंकि गर्मी की ईद है, जितनी तली हुई और जितने मिर्च मसालों वाले खानों का इस्तेमाल करेंगे उतना आप acidity की तरफ जाएंगे, उतना आप इंडाइजेशन की तरफ जाएंगे। अच्छा, ईद पे सबसे ज़्यादा हम ईद पे सालन और मिर्च मसालों वाले ग्रेवीज़ का तो इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हमारी एक मिथ है कि जब तक हम सालन के साथ सेवन अप ना पी लें या स्प्राइट का इस्तेमाल ना कर लें तो हम हमें हज़म नहीं होता वो खाना। तो कोशिश करें कि अपनी डिहाइड्रेशन की तरफ ज़रूर फोकस करें। आठ से दस ग्लास इस ईद के मौके पर पानी का इस्तेमाल ज़रूर करें। पानी का ऑल्टरनेटिव कोई नहीं है। अगर आपने फिज़ी ड्रिंक की तरफ आपको क्रेविंग हो कि मैंने कोल्ड ड्रिंक्स का इस्तेमाल करना है तो घर का मिंट मार्गरीटा इस्तेमाल कर सकते हैं, वो आपको एक कूलिंग इफेक्ट देता है। उसके साथ साथ शिकंजी का इस्तेमाल कर सकते हैं और फ्रेश फ्रूट्स के पल्प निकाल के घर के स्लश बना सकते हैं। घर के फ्रेश फ्रूट्स की तरफ जाएं ताकि आप जितना प्रोटीन इंटेक करेंगे उसके साथ साथ आपकी बॉडी में विटामिन और मिनरल फ्रूट जूसेस के थ्रू भी जा सकें। अच्छा, एक सवाल बहुत पूछा जाता है हम बीइंग अ डाइटिशियन मुझसे कि गोश्त को किस फॉर्म में खाना चाहिए और कितना पकाना चाहिए। तो गोश्त को आप जितना भूनते हैं उसकी ग़िज़ाइयत बढ़ती है। सब्जियों को आप जितना पकाते हैं उसमें से न्यूट्रिएंट्स निकल जाते हैं, लेकिन अगर आप कच्चा गोश्त कंज्यूम करते हैं तो आपकी बहुत से हेल्थ इश्यूज़ आ सकते हैं। आपका एब्डोमेन डिस्टर्ब हो सकता है, आपको डायरिया हो सकता है, आपको सीवियर कॉन्स्टिपेशन हो सकती है। तो कोशिश करें कि ईद पर गोश्त को अच्छे से वॉश करके उसके बाद उसको अच्छे से पकाएं, अच्छे से भूनें और काली मिर्चों का ज़्यादा इस्तेमाल करें। जितने ही मिर्च मसाले हैं उनका कम से कम इस्तेमाल करें। अच्छा, गोश्त में जो फ़ैट की क्वांटिटी जो उसका आप कोशिश करें कि जो उसका चर्बी वाला कंटेंट है उसको आप थोड़ा सा साइड पे करके जो आपका रिमेनिंग पोर्शन होता है आप उसको पका सकते हैं। लेकिन जो एनिमल प्रोटीन होती है उसमें कुदरती तौर पे अल्लाह ताला की तरफ से जो है फ़ैट कंटेंट ज़्यादा होता है। तो कोशिश करें कि one table one to two table spoon से ज़्यादा आप अपनी किसी भी ग्रेवी में ना डालें और वो प्लांट बेस्ड ऑयल हों जो कि आपके जो जम ना जाएँ। जो नॉर्मल आपके घर में घी की बनाए जाते हैं वो आप देखते हैं कि आपकी आप एक प्लेट रखते हैं तो वो आफ्टर फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स वो प्लेट पे जम जाते हैं, तो वो आपकी बॉडी में जाकर कितना आपका प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं, हाई कोलेस्ट्रॉल की तरफ लेकर जा सकते हैं। तो कोशिश करें कि प्लांट बेस्ड ऑयल में खाना बनाएं, उसमें प्रॉपर भुनें, उसमें प्रॉपर कुक करें, घी की बजाय आप ऑयल को प्रेफर करें। फिज़ी ड्रिंक्स का इस्तेमाल ईद पे तो बिल्कुल भी ना करें, कतन ना करें। लेकिन अगर आपको बहुत ज़्यादा क्रेविंग होती है कि मैंने ड्रिंक्स का इस्तेमाल ही करना है तो कोशिश करें कि आप घर का मिंट मार्गरीटा या फिर शिकंजी या फिर फ्रेश फ्रूट जूसेस का इस्तेमाल करें। फिज़ी ड्रिंक्स आपके आयरन की एब्जॉर्प्शन को रोक देती है। जितना आप प्रोटीन इंटेक लेंगे आपकी बॉडी में आयरन जाएगा, लेकिन जब उसके साथ आप ऊपर से फिज़ी ड्रिंक्स ले लेंगे तो आपकी प्रोटीन में जितने न्यूट्रिएंट्स थे वो उसको आपकी बॉडी में एब्जॉर्ब नहीं होने देगा। अगर आप ये तमाम हेल्दी टिप्स को फॉलो नहीं करेंगे तो आप ये तमाम मिर्च मसालों वाले खाने और डीप फ्राई खानों के इस्तेमाल के बाद आप इमरजेंसी में जा सकते हैं, नोज़िया की कंप्लेन के साथ जा सकते हैं, इंडाइजेशन की कंप्लेन के साथ जा सकते हैं, डायरिया की कंप्लेन के साथ जा सकते हैं, acidity की कंप्लेन के साथ जा सकते हैं। और ईद के बाद जब आप अपनी लिपिड प्रोफाइल करवाते हैं तो पता चलता है कि आप हाई कोलेस्ट्रॉल का शिकार हो गए हैं या फैटी लिवर का शिकार हो गए हैं। अच्छा, यहाँ पे मैं एक बात करूँ कि, कि जो लोग डायबिटिक हैं और जो लोग हाइपरटेंसिव हैं वो कोशिश करें कि जो ऊँट का गोश्त है उसका कम से कम इस्तेमाल करें, क्योंकि ऊँट का गोश्त बेसिकली उसमें कुदरती तौर पे वो थोड़ा नमकीन होता है। तो जितनी आप नमकीन चीज़ें खाते हैं, नमक वाली चीज़ें खाते हैं, उससे आपका ब्लड प्रेशर जो होता है वो ट्रिगर करता है। तो कोशिश करें कि आप ऊँट के गोश्त से परहेज़ करें। आप मटन और बीफ को कंज्यूम कर सकते हैं, लेकिन वो, वो वही बात आ जाती है कि आपने उसमें ज़्यादा से ज़्यादा मिर्च मसालों का इस्तेमाल नहीं करना और ज़्यादा उसको घी वाली चीज़ों में नहीं पकाना। आप गोश्त को एयर फ्राई भी कर सकते हैं, आप उन्हें नॉन स्टिकी पैन पे या फिर स्टीम करके, ग्रिल करके या बारबेक्यू, हमारे ईद पे बहुत ही रवाज है कि फैमिलीज़ और फ्रेंड्स के साथ बारबेक्यू किया जाता है, तो आप बारबेक्यू के फॉर्म में भी कंज्यूम कर सकते हैं। अच्छा, आपके आप नॉर्मली हमारे घरों में रवाज है कि ईद का पहला दिन हो या दूसरा दिन हो या तीसरा दिन हो, हमारे नाश्ते ही पाए से किए जाते हैं। तो कोशिश करें कि अगर आप पाए का सालन इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसके साथ पराठे या फिर नान का इस्तेमाल ना करें, आप उसके साथ सूखी रोटी का इस्तेमाल कर सकते हैं और पाए भी आप हाफ़ कप से ज़्यादा उसको कंज्यूम ना करें। लास्ट ईयर मुझे याद है कि एमरजेंसी में मेरे पास एक खातून आई और जो कि डायबिटिक थी, हाइपरटेंसिव की हिस्ट्री थी, यूरिक एसिड उनका हाई था, लेकिन वो उन्होंने मुझसे डिस्कस किया कि आ, मैं तो भरी ईद पे कुछ खाती नहीं हूँ क्योंकि पका पका के ही हम औरतों का इतना बुरा हाल हो जाता है कि हमारा दिल ही नहीं करता। लेकिन जब हमने उनकी हिस्ट्री ली तो पता चला कि नाश्ता उनका हुआ सवैयों से, फिर कोई हमसाए आई मुबारक कहने के लिए तो वो मिठाई ले आए, तो बस एक से दो चखने के साथ साथ उन्होंने वो मिठाई का भी इस्तेमाल कर लिया। उसके बाद कलेजी का इस्तेमाल बनाते बनाते हमारे यहाँ पे रवाज है कि जब तक हम चख ना लें हमें मज़ा नहीं आता, तो उन्होंने एक दो नवाले उसके भी ले लिए। उसके बाद पाए, चने, निहारी का बस थोड़ा सा कि आधा नान खा लिया या एक नान खा लिया। उसके बाद दोपहर में भी प्रॉपर जो है रोटी सालन और रात में भी रोटी सालन, उसके साथ साथ बोतलों का इस्तेमाल, मिठाइयों का इस्तेमाल, केक का इस्तेमाल। लेकिन एट द एंड जब उनसे पूछा कि आपने आपको आपने ये सारा कंज्यूम किया, तो उन्होंने कहा कि मैं तो कुछ खाता ही नहीं, बस एक दो नवाले ही ले थी। तो वो एक दो नवाले भी आपको कितनी सरप्लस में आपको दे देते हैं कैलोरीज, और उसके बाद आप कितनी प्रॉब्लम्स की तरफ जाते हैं। तो कोशिश करें कि ईद पर इंजॉय ज़रूर करें, सेलिब्रेट ज़रूर करें, प्रोटीन इंटेक खाएं ज़रूर, लेकिन एक लिमिटेड अमाउंट में खाएं और उसके अपने प्रॉपर कुकिंग मेथड्स को जो है वो मॉडिफाई करके खाएं। और कोशिश करें कि जितना आप प्रोटीन इंटेक करें उसके साथ सब्जियों को ना भूलें, दालों को ना भूलें और पानी का इस्तेमाल ज़रूर करें। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप मज़ीद ऐसी वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें। Thank you.